Hello guys, StockMarketNews में आप सभी का स्वागत है। आज है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अप्रैल। बात करेंगे yes bank के बारे में। आज yes bank में तकरीबन आधे प्रतिशत की तेज़ी हमको देखने के लिए मिली है। चूँकि हमारी तेज़ी जो कल की तारीख में शुरू हुई थी वो अभी भी एक्सटेंड होती हुई दिखाई पड़ रही है। अब यहाँ पर हमको किन चीज़ों का ध्यान रखना है उनको डिस्कस करेंगे। साथ ही यहाँ पर एक न्यूज़ है जो आपकी नॉलेज में होनी चाहिए। क्योंकि yes bank ने यहाँ पर एक फंड जुटाने की कोशिश की है 200 करोड़ की, और ये जुटाने की कोशिश इन्होंने करी है सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट के जरिए, जहाँ पर वो एक इंटरेस्ट पे करेंगे और उसकी अपनी एक मैच्योरिटी टाइम पीरियड होगा। तो इन सब चीज़ों के चलते ही यहाँ पर हमको थोड़ी सी तेज़ी आज भी देखने के लिए मिली है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि टेक्निकल चार्ट पर, क्योंकि यहाँ आप देखेंगे कि यहाँ 20 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन उसको हम क्रॉस करते हुए आज की तारीख में दिखाई पड़े हैं, यानी कि हमने यहाँ अपना एक पड़ाव क्रॉस कर लिया है और यहाँ पर 20 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन के ऊपर आके यहाँ स्टे करना डेफिनेटली ये एक बहुत पॉजिटिव इंडिकेशन है। क्योंकि अब जिस रेजिस्टेंस को हमको देखना है वो तकरीबन तकरीबन देखिएगा तैंतीस रुपए के लगभग है, जहां पर देखिएगा 50 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन है। क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हमारी जो बार्स हैं बेसिकली देखिए यहाँ ये वैसे तो आपको बड़ी देखने के लिए मिलेंगी कंपेरेटिव टू इन वाली बार्स के, लेकिन यहाँ हमको एक चीज़ का ध्यान रखना है वो है वॉल्यूम। देखिए हमारा वॉल्यूम अभी उतना ज़्यादा नहीं है, बहरहाल हमारा जो आर एस आई है वनडे पर वो कहीं ना कहीं काफ़ी ऊपर पहुँच चुका है और आप देख सकते हैं कि हमारा स्टॉकेस्टिक जो है वो पूरी तरीके से बुलिश इंडिकेशन दे रहा है। तो यहाँ पर अभी हमको ये भी देखना है कि हमारा जो वॉल्यूम है वो आने वाले दिनों में किस तरीके का हमको देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि अभी हमारा वॉल्यूम यहाँ पर काफ़ी कम है, लेकिन यहाँ आप देख सकते हैं कि अभी हमारा जो स्टोकेस्टिक है वो बुलिश है, उसी तरीके से आरएसआई भी हमारा बुलिश हमको दिखाई पड़ रहा है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए हमारा जो अगला Target होना चाहिए वो 33 के लगभग होगा, क्योंकि यहाँ पर एक और पॉजिटिव इंडिकेशन है वो है 20 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन को क्रॉस करना, तो उससे भी ऊपर अब हम आ चुके हैं। वहीं अगर हम ऑप्शन चेन पर चलते हैं तो देखिएगा ऑप्शन चेन पर क्या चीज़ें हमारे सामने हैं, ज़रा उसको देखते हैं। देखिए कल मैंने आपको एक रेजिस्टेंस बताया था जो कि 30 के लगभग था, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि 30 की स्ट्राइक पर यहाँ आज की तारीख में तकरीबन आपको टू लाख फोर्टी सिक्स थाउजेंड के लगभग कॉल राइटर्स की अनवाइंडिंग देखने के लिए मिलेगी और जहां पर देखिएगा 38 लाख से ज़्यादा का ओपन इंटरेस्ट यहां पर क्रिएट है। बट आज की तारीख में अगर हम बात करते हैं तो आपको इस चीज़ को भी समझना होगा कि 30 की स्ट्राइक जो है एक रेजिस्टेंस भी है। दूसरी चीज़ यहाँ पर हम आज इसको क्रॉस नहीं कर पाए हैं, यानी कि हम इंट्राडे में डेफिनेटली इससे ऊपर जाते हुए दिखाई पड़े, लेकिन देखिएगा उसके बाद अगर आप देखेंगे तो हमारी जो Closing है वो इसके नीचे जाकर हुई है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमको कॉल राइटर्स की अनवाइंडिंग भी देखने के लिए मिल रही है। बहरहाल आज की तारीख में हमको सिर्फ शॉर्ट कवरिंग देखने के लिए मिली है 20 की स्ट्राइक पर, जहां पर सत्तर हज़ार सेवेंटी थाउजेंड से ज़्यादा आपको देखेगा कॉल राइटर्स की शॉर्ट कवरिंग देखने के लिए मिलेगी। नीचे आपको देखेगा पाँच लाख दस हज़ार के लगभग कॉल राइटर्स की अनवाइंडिंग देखने के लिए मिलेगी पच्चीस की स्ट्राइक पर। यानी कि यहाँ पर इस तरीके के इंडिकेशंस मौजूद हैं कि कॉल राइटर्स को लगता है कि तीस के स्ट्राइक पर अब ज़्यादा देर रोक कर नहीं रखा जाता प्राइस को, तो उसके चलते आपको यहाँ पर एक इस चीज़ को समझना चाहिए कि कहाँ आपको किस तरीके से प्ले करना है। तो डेफिनेटली आप देख सकते हैं यहाँ पर कि अगर एक मोमेंटम डेवलप होता है तो डेफिनेटली तकरीबन तकरीबन 49 के लेवल तक हम यहाँ जा सकते हैं। यानी कि यहाँ पर एक अगर आप देखेंगे तो 50 की यहाँ पे जो आपकी स्ट्राइक है वहाँ पर एक अच्छा खासा यहाँ पर भी एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है। और उससे ऊपर अगर हम बात करते हैं जहाँ पर 40 पर भी आप देखेंगे तकरीबन 43 लैक्स के लगभग एक ओपन इंटरेस्ट लगा हुआ है। यानी कि हमारा जो अगला सबसे बड़ा रेजिस्टेंस है वो तकरीबन 40 की स्ट्राइक के लगभग है। और हम कहाँ तक के Target की बात कर रहे हैं, हम तकरीबन 33 के लगभग बात कर रहे हैं, चूंकि वहाँ पर 50 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन है। वहीं अगर आप दूसरी तरफ देखेंगे पुट्स में तो 30 की स्ट्राइक पर आपको एक लाख चौदह हज़ार के लगभग पुट राइटिंग देखने के लिए मिलेगी। डेफिनेटली आपकी जो पुट राइटिंग है वो आपको 40 तक एक्सटेंड होती हुई दिखाई पड़ेगी, यानी कि कहीं ना कहीं हम 40 तक डेफिनेटली जा सकते हैं जहां पर हमारा सबसे बड़ा रेजिस्टेंस लगा हुआ है। वहीं अगर हम इसको क्रॉस करते हैं तो डेफिनेटली 50 एक ऐसे रेजिस्टेंस की तरह काम जरूर कर सकता है, एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस की तरह। अब वहां पर भी एक रेजिस्टेंस डेफिनेटली डेवलप है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए हमें इस चीज़ को देखना है कि हमको एक बड़ी वॉल्यूम की बार कब देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि टेक्निकल चार्ट पर अभी वो वॉल्यूम की वॉल्यूम की बार हमको देखने के लिए नहीं मिली है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ बिल्कुल क्लियर हो चुकी है कि 30 के स्ट्राइक पर कॉल राइटर्स रोक के नहीं रख सकते, अब उनको यहाँ से अनवाइंडिंग ही करनी पड़ेगी या फिर शॉर्ट कवरिंग करनी पड़ेगी। और आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि हमारी एक्सपायरी 30 अप्रैल को है, तो इन सब चीज़ों के चलते यहाँ पर एक शॉर्ट कवरिंग हमको ज़रूर देखने के लिए मिलेगी। इसलिए यहाँ पर देखिएगा हल्के हल्की स्ट्रेंथ जो थी वो डेवलप हो रही थी और धीरे धीरे आप देख सकते हैं कि वहां पर एक तेजी बनती हुई दिखाई पड़ी है, पर अभी हमको एक बड़ी तेजी का इंतजार है। बहरहाल 20 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन के ऊपर आना इस चीज़ का इंडिकेशन है कि हमको तेजी जो है वो आगे और बढ़ती हुई दिखाई पड़ेगी। वहीं अगर हम चलते हैं फ्यूचर्स के प्राइस पर तो यहाँ आप देख सकते हैं कि हमको तेजी देखने के लिए मिल रही है। वहीं चेंज इन ओपन इंटरेस्ट में आपको फिर से देखेगा यहाँ पर एक पॉजिटिव वैल्यू देखने के लिए मिल रही है, इसका मतलब है कि यहाँ पर लॉन्ग्स बिल्डअप हो रहे हैं। वहीं अगर nse पर और आज की तारीख में जाते हैं तो जो क्वांटिटी यहाँ पर ट्रेड हुई है वो तकरीबन सेवन करोड़ सिक्सटी टू लाख से ज़्यादा है। वहीं वन करोड़ एटी वन लाख से ज़्यादा क्वांटिटी यहाँ पर डिलीवर हुई है, यानी कि तेईस प्रतिशत से ज़्यादा आपको डिलीवर होती हुई दिखाई पड़ेगी ओवरऑल जो क्वांटिटी यहाँ पर ट्रेड हुई है। वहीं आप देख सकते हैं कि एक लाख बत्तीस हज़ार के लगभग सेल क्वांटिटीज लगी हुई है, ट्वेंटी नाइन पॉइंट सिक्सटी फाइव के लगभग। तो ये एक चीज़ है जिसको आपको समझना है। देखिए 30 पर हमारा अभी भी एक रेजिस्टेंस मौजूद है जिसको हम डिनाई नहीं कर सकते, और हमारा जो देखिएगा एक Target रहेगा, या कहूँ कि ये भी एक रेजिस्टेंस है जो कि 33 के लगभग हो सकता है। और हमको यहाँ पर जो तेजी अभी देखने के लिए मिलेगी उसका सीधा सीधा कारण एक ही होगा और वो है देखिएगा शॉर्ट कवरिंग। और शॉर्ट कवरिंग हमको एक ही वजह से देखने के लिए मिल सकती है, अगर हमको देखेगा टेक्निकल चार्ट पर बड़े बार्स बनते हुए दिखाई पड़ेंगे। यानी कि यहाँ पर अभी थोड़ी सी खरीदारी आनी अभी और बाकी है। मुझे लगता है कि धीरे धीरे एक दो कैंडल और बनेंगी जो 33 के लेवल को यहाँ पर क्रॉस करेंगी 50 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन को। उस क्योंकि उसके ऊपर अगर आप देखेंगे तो 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन यहाँ पर आपको 68 के लगभग देखने के लिए मिल रही है। वहीं अगर हम एक और यहाँ पर लगा लेते हैं एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन जो कि 100 की, उसको भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि वो आपको देखने के लिए मिलेगी और चूंकि इसको एक्सपोनेंशियल बना लेते हैं तो वो उसकी वैल्यू तकरीबन 41 के लगभग है। यानी कि जिसको हमने अभी डिस्कस किया है ऑप्शन चैन पर, यानी कि 40 की स्ट्राइक पर, जहां पर सबसे बड़ा रेजिस्टेंस लगा हुआ है ऑप्शन चैन पर, तो यानी कि यहां पर आप मान के चलिए कि 33 और 40 एक रेजिस्टेंस की तरह हमको देखने के लिए मिलेंगे। यानी कि इनको क्रॉस करना वाकई में एक थोड़ी सी टेढ़ी खीर हो सकती है, लेकिन ये बहुत ईजी हो सकता है अगर यहाँ पर हमको एक बड़ी बार्स बनती हुई दिखाई पड़े, यानी कि उनके कारण ही हमको शॉर्ट कवरिंग देखने के लिए मिलेंगी और शॉर्ट कवरिंग के चलते देखेगा ये जो रेजिस्टेंस है, चाहे वो 100 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन के हैं और चाहे 50 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन के हैं, वो हमको क्रॉस होते हुए दिखाई पड़ेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं जिनका अभी आपको ध्यान रखना है। डेफिनेटली तेज़ी जो है वो एक्सटेंड कर रही है, लेकिन इन चीज़ों को भी हमको समझना है क्योंकि ये अपने आप में एक रेजिस्टेंस है। दूसरी चीज़ आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि हमारी जो ऑप्शन चैन है, चूंकि yes bank जो है वो एफ एन ओ से बाहर हो जाएगा, तो उस चीज़ को लेकर भी हमको यहाँ पर समझना है कि यहाँ पर जो एनर्जी है वो अभी ही बिल्ड होगी, क्योंकि यहाँ पर एक और ऑप्शन चैन बाकी है जो कि मई जो मई की ऑप्शन चैन है, क्योंकि उसके चलते यहाँ पर एक बड़ी तेजी क्रिएट करने की ज़रूर कोशिश करी जाएगी। तो इन सब चीज़ों को देखकर आपको सही जगह पर खरीदना है, तो वो आपको इन सारी चीज़ों को ख्याल रखकर ही और इन सब चीज़ों को समझते हुए ही अपने लिए एक बाइंग पोजीशन यहाँ पर डेवलप करनी है। तो चलिए इसी के साथ मैं वीडियो को यहीं पे खत्म करता हूँ। आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन उसे प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा हो लाइक कर दीजिए और फ्रेंड का ग्रुप में शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए थैंक यू।